दर्शकों कहते हैं नारी का सम्मान करना माँ का सम्मान करना है और माँ का सम्मान करना भगवान का सम्मान करना है। और जो व्यक्ति सच्चे दिल से भगवान का सम्मान करते हैं, सही मायने में पूरा जीवन आनंद से वही जी पाते हैं। इन्हीं उम्मीद और कामनाओं के साथ मैं राकेश बहुत बहुत स्वागत करता हूं दूरदर्शन के बेहद ही खास और लोकप्रिय कार्यक्रम अपने चहेते कार्यक्रम Bihar Bihan में। तो दर्शकों, इसी उम्मीद और कामनाओं के साथ हमने इस कार्यक्रम की शुरुआत की है। कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाएं इसके पहले एक विशेष, एक खास जानकारी आप तक हम जरूर साझा करेंगे। 8 मार्च को जैसा कि हम सभी जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस वृहद स्तर पर हम मनाते हैं। उद्देश्य रहता है महिलाओं के प्रति जागरूकता लाना और सामाजिक बदलाव लाना और उनके प्रति जो भी मानसिकता चल रही है नकारात्मक, उसे कैसे हम सकारात्मक रूप में बदल सकें। और Bihar Bihan की एक मुहिम है कि मार्च महीने का जो पहला सप्ताह है ये उन्हीं पर आधारित हमारा जो मुख्य जो कार्यक्रम है वो रहेगा, उन्हीं को समर्पित रहेगा, नारी शक्ति को समर्पित रहेगा और महिला सशक्तिकरण को समर्पित रहेगा कि किस तरह जो महिलाएं आज हमारे समाज में लगातार निरंतर नित्य नए दिन आगे बढ़ रही हैं और समाज में अपनी अहम भूमिका निभा रही हैं। वो न सिर्फ खुद की तरक्की कर रही हैं, समाज की तरक्की कर रही हैं, उनकी तरक्की के साथ हमारा बिहार भी तरक्की कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि आज दिन है शनिवार और तारीख है 2 मार्च। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि शास्त्रों में ये कहा गया कि जब भी हम सुबह सुबह उठते हैं तो नित्य नए सुबह जब उठते हैं तो हमें सुबह उठने के पहले जो है स्नान करने के बाद ही हमें भोजन ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि शास्त्रों में इसका बहुत ही महत्व बताया गया है। और इसी के साथ साथ शनिवार का दिन होता है तो इसलिए कहते हैं कि जो ग्रहों के देवता होते हैं वो शनिदेव होते हैं, इसलिए वो नाराज़ ना हो जाए तो उनकी नाराज़गी दूर करने के लिए तो कई सारे जो लोग हैं पूजा आराधना करते हैं। और ये भी बताया गया है कि शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए हनुमान जी की पूजा का विधान भी बताया गया है। तो उम्मीद करते हैं शनिदेव की कृपा हम सब पर बनी रहे। और इन्हीं के साथ हम कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं आज के विचार की। देखते हैं आज का विचार क्या है हमारे महात्माओं के द्वारा।
यह स्वास्थ्य ही है जो हमारा सही धन है। सोने और चांदी का मूल्य इसके सामने कुछ नहीं।
और दर्शकों, जैसा कि हमने कार्यक्रम के शुरुआती दौर में ही कहा, शुरुआती क्षण में हमने जिक्र किया कि Bihar Bihan अपना जो कार्यक्रम है उन नारी शक्ति को समर्पित कर रहा है। मार्च के पहले सप्ताह में उन महिला सशक्तिकरण को समर्पित कर रहा है। ये संदेश देने की कोशिश, ये दिखाने की भी कोशिश कि आज बिहार ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में महिलाएं आगे बढ़ रही हैं, बढ़ चढ़कर हिस्सा समाज का बन रही है और महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा कर रही हैं। तो मैं आपको बता दूं कि कुछ ऐसी शख्सियत आज हमारे कार्यक्रम में मौजूद हैं, ये सरकारी सेवा से जुड़कर सामाजिक न्याय दे रही हैं। इसी के साथ साथ एक सामाजिक एक नई सोच और एक नई जो विचार है लोगों के बीच बांटते हुए नजर आ रही है। बिल्कुल हम स्वागत करना चाहेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं Dhriti Jasleen Sharma ji, बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे हमारे साथ कार्यक्रम में। हमारे साथ मौजूद हैं आप हैं संयुक्त सचिव बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण Dhriti Jasleen Sharma ji. पुनः आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में आपका। Dhriti Jasleen Sharma ji, आपके बारे में जून 2021 में आप बिहार राज्य कानूनी सेवा प्राधिकार से जुड़ी और आप निरंतर काम कर रही हैं और आपका जो विभाग है समाज में जो निचले पायदान के जो लोग हैं, जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं, उनकी सामाजिक सुरक्षा कैसे सुनिश्चित हो और कैसे उनका मौलिक अधिकार उन्हें मिले, इसके लेकर जो आपका जो विभाग है आप उस पर काम करती हैं, लोगों को कैसे न्याय मिले। आगे मैं आपसे बात करूं तो एक जानकारी अपने दर्शकों के साथ जरूर साझा करना चाहूँगा कि ये देश का ऐसा पहला प्राधिकार है, हाईकोर्ट के पहल पर एक ऐसा ऑफिस बनाया गया जिसमें जो तमाम विभाग में जो महिलाएं हैं वही कार्यरत है, महिला रैंक की जो ऑफिसर है वो वहाँ पर मौजूद हैं और ये अपने आप में एक ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि उपलब्धि भी है। लोक अदालत के माध्यम से आप तमाम चीज़ों को निष्पादन करती हैं।
जी।
सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे लोक अदालत के माध्यम से जिन समस्याओं का निपटारा किया जाता है तो ये लोक अदालत की जो आवश्यकता है ये क्यों पड़ी और किस तरह के जो मामले हैं यहाँ पर देखने को मिलता है? दृष्टि जी।
बहुत बहुत शुक्रिया बुलाने के लिए। और जैसे आपने बोला है कि ये पूरा वीक ही, पूरा सप्ताह हम महिला सशक्तिकरण के ऊपर कर रहे हैं और हमारा पहला ऐसा हाई कोर्ट की पहल पे ऐसा दफ्तर बना है जिसमें जितने भी अफसर हैं, हम लोग पदाधिकारी, न्यायिक पदाधिकारी हैं, हम लोग सब महिला हैं। और दूसरा लोक जैसे हमारा जो प्राधिकार है ये हमारा केंद्रीय स्तर पे रहता है, नेशनल लेवल पे नालसा रहता है, हम राज्य स्तर पे हैं। हम लोगों का जो बेसिक एक ड्यूटी है वो लोक अदालत है। लोक अदालत से जैसे नाम जान रहे हैं कि लोक अदालत, जनता की अदालत, तो ये वो केस होते हैं जहाँ पे जो कोर्ट में लंबित हैं या पूर्ववाद हैं, हम उनका लोगों के सुलह से उनका निष्पादन करवाते हैं और उसके बाद वो सुलह की बेसिस पे अगर वो निष्पादन होता है तो वो केस ख़त्म हो जाता है। उस चीज़ को हम इसलिए इसको नाम लोक अदालत की जनता की अदालत और जनता से ही अदालत।
जी।
उस दिन जो पदाधिकारी रहते हैं वो न्यायिक पदाधिकारी और उनके साथ कोई ना कोई अधिवक्ता, लेकिन वो फैसले के लिए उस दिन वो कोई निर्णय नहीं करेंगे, समझौते की बेसिस पे उनका निष्पादन होगा।
जी।
जी।
तो धृति शर्मा जी, आपका जो विभाग है वो कमज़ोर तबके के लोगों के लिए है और जिन्हें सामाजिक सुरक्षा मिलने में परेशानी होती है, मौलिक अधिकारों का जिनका हनन होता है, तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से लोग आते हैं, दायरा इनका क्या है, जरूर इसके बारे में समझाएं।
जी। जी। आ, जैसे अभी हमने आपको बताया, हमारा जो ये प्राधिकार है ये एक अधिनियम के अंतर्गत बना है, विधिक सेवा प्राधिकार अधिनियम 1987 का। इसको हमने 1995 में इसका एनफोर्स हुआ था और 9 नवंबर को हर वर्ष हम इसको विधिक सेवा दिवस मनाते हैं। इसके अंतर्गत हमारे पास यदि कोई अनुसूचित जनजाति से कोई सदस्य हो, यदि कोई महिला हो, यदि कोई बच्चा हो, यदि कोई जिस तरह भिखारी या जो लोग ट्रैफिकिंग के शिकार हो जाते हैं वो लोग रहें, कोई दिव्यांगजन हो, यदि कोई जेल में बंदी रहें वो लोग, या कोई ऐसे लोग जो खुद अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सकते। और यदि मैं बिहार के परिप्रेक्ष्य में बोलूँ तो बिहार विधिक राज्य हमारे विधिक सेवा प्राधिकार ने इसके अलावा कुछ और लोगों को भी अपना उस कैटेगरी में डाला है जिनको हम मुफ्त विधिक सहायता देंगे। वो हैं ट्रांसजेंडर पर्सन, उभयलिंगी व्यक्ति, वरिष्ठ नागरिक, कैंसर के पीड़ित, एच I V AIDS के पीड़ित, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के जो कर्मी हैं वो, उन सबको, या जिसका मास एनुअल आय, वार्षिक आय जिनका डेढ़ लाख से नीचे है, उनके लिए हम खड़े हैं, उनकी सेवा के लिए उनको हम विधिक सेवा देते हैं।
जी धृति शर्मा जी, लोगों को न्याय मिले, जो निचले पायदान के लोग हैं उन तक आपकी पहुंच हो, इसके लिए आपकी टीम भी ग्राउंड लेवल पर काम करती है, ज़मीन पर जाती है, उन लोगों से मुलाकात भी करती है।
जी। जी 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 जी
तो लोग अपने आप को कैसे तैयार करते हैं कि जो भी उनके मामले होते हैं, जो भी उनके विवादित विषय होते हैं, वो लोग अदालत के माध्यम से उसका निष्पादन हो जाए, इसके लिए क्या प्रयास रहता है आप लोगों का?
जी जी। देखिए, हम जब शुरू करते हैं नीचे पायदान, तो हमारा ये है कि हम हर हर उस व्यक्ति तक पहुँचें जिसको न्याय की ज़रूरत है, जो खुद सक्षम नहीं है कोर्ट तक जाने के लिए। हम उसके लिए अभी जिस तरह आप बता रहे हैं महिला विश्व ये इसमें महिला दिवस, तो हम इसमें एक पूरा सप्ताह मना रहे हैं। हम डोर टू डोर कैंपेन करेंगे जिसमें प्राधिकार आपके द्वार, जो ज़िला स्तर पे हमारे प्राधिकार हैं या अनुमंडल स्तर पे हमारा प्राधिकार रहता है, वो लोगों तक जन जन तक जाए, उनमें जागरूकता कराए, महिला अधिकारों की जागरूकता। तो प्राधिकार आपके द्वारा एक अंतर्गत हम अभियान चला रहे हैं, चार मार्च से आठ मार्च तक वो चलेगा, जिसमें हमारे पैरालीगल वॉलंटियर्स घर घर तक जाके लोगों को जागरूक करेंगे, अवेयरनेस करेंगे, खासकर महिला अधिकारों के लिए, जिस तरह हम महिलाओं की बात कर रहे हैं क्योंकि स्पेशल कैंपेन उन्हीं के लिए चलाया जा रहा है। और महिलाएं हमारा एक ऐसा वर्ग है जिनको मुझे लगता है सबसे ज़्यादा विधिक सहायता की ज़रूरत है। तो किसी भी महिला को यदि कोई विधिक सहायता की ज़रूरत हो, वो हमारे तक पहुंच सकती है। हमारे ज़िला स्तर पे भी रहता है, अनुमंडल स्तर पे भी, जहाँ पे भी न्यायालय है वहाँ पे हमारा एक प्राधिकार का दफ्तर है। वो लोग अपना पूरा उसमें कोशिश करते हैं कि किस कोई भी जन ऐसा ना रहे जिसके पास विधिक सहायता की ज़रूरत हो और वो ना पहुँच सके।
जी, तो धृति शर्मा जी, अगर किन्हीं महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा है, कहीं नाइंसाफ़ी हो रही है, तो उनके लिए कौन सा कानून जानना उनके लिए बहुत ही ज़रूरी ताकि उनके मौलिक अधिकारों का हनन न हो और वो अपनी आवाज़ को उठा सकें?
जी जी। यदि हम शुरू करें तो देज दहेज सबसे बड़ी एक प्रताड़ना का एक है, जिस तरह महिला के साथ यौन शोषण एक चल रहा है, कार्यस्थल पे यौन शोषण का जो अधिनियम है उसकी जागरूकता, घरेलू हिंसा के जो अधिनियम है उनकी जागरूकता, ये सब कानून इसलिए बने हैं कि महिलाओं को उनका पूरा अधिकार मिले, उनके जो उनका एक जीने का बेसिक अधिकार है, मौलिक अधिकार, फंडामेंटल ड्यूटी जो हमारा संविधान हमें देता है, उनकी सुरक्षा कर चुके हैं। तो ये सब कानून उन्हीं उनके लिए बनाए हैं। और आपको एक और जिस तरह हम बात करें, हमारा संविधान खुद हमें अनुच्छेद पंद्रह तीन में ये अधिकार देता है कि कोई भी राज्य या कोई भी केंद्रीय स्तर पे जो है वो महिलाओं और बच्चों के लिए स्पेशल कानून भी बना सकती हैं।
तो हाँ, जब हमारा संविधान महिलाओं को खुद एक मानता है कि उनको महिला और बच्चों को स्पेशल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, उनके अधिकारों की सुरक्षा होनी चाहिए, तो ये सब कानून उनकी सुरक्षा के लिए बने हुए हैं।
जी बिल्कुल, ये धृति शर्मा जी विडंबना है कि हमारा समाज निरंतर आगे बढ़ रहा है, विकास कर रहा है और ऊंचाइयाँ छू रहा है, लेकिन फिर भी परिस्थितियाँ कहीं भी ऐसी भी हैं कि कहीं ना कहीं ये दुर्भाग्यवश उन महिलाओं के लिए जिनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है।
जी। जी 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 जी।
तो एक यहाँ पर बहुत ही बड़ा विषय ये भी बन जाता है कि जो महिलाएँ प्रताड़ित हो रही हैं समाज में, जिन महिलाओं के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है, सामाजिक रूप से कमज़ोर है, अगर आप तक वो पहुँच पाती हैं तो फिर उनके लिए क्या सुविधाएँ हैं जो प्राधिकार विभाग की तरफ से दी जाती हैं, उसके बारे में ज़रूर बताएँ।
ना इंसाफी हो जी। आ, महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में मैं ये बोलूँगी, हमें यदि कोई महिला हमारे पास आए, हमें वो देखना नहीं कि वो आर्थिक रूप से आ सकती है कि नहीं आ सकती।
हम्म।
यदि वो महिला है, उसके साथ किसी भी तरह का उसको विधिक सहायता की ज़रूरत है, हम उसको विधिक सहायता देते हैं। विधिक सहायता की अगर मैं बात करूँ तो एक एडवाइस से लेना, वकील से बात करना, हमारे वहाँ पे पैनल अधिवक्ता रहते हैं जो उनको पूरा एडवाइस दे सकते हैं, लीगल एडवाइस। यदि उनको केस दर्ज करना है अपना, तो उनको कोई न्याय शुल्क नहीं लगता। महिलाओं के लिए न्याय शुल्क की माफ़ी है, न्याय शुल्क नहीं लगेगा, कोर्ट फीस नहीं लगेगा। यदि उनको वकील चाहिए अपना केस लड़ने के लिए, या यदि मान लीजिए उनके विरुद्ध कोई केस हो गया है, उसमें भी हम उनके बचाव पक्ष के लिए भी हम लोग वहीं उनके लिए रहेंगे। और उन केसों में यदि मान लीजिए कोई उनके साथ अपराध हुआ और उसमें जो दूसरा पक्ष है उसको सज़ा हो गई या वो बरी हो गया, लेकिन महिला के साथ कोई अपराध हुआ है, किसी भी तरह का अपराध हो सकता है, उसके लिए हमारा प्राधिकार उनको मुआवजा भी देता है।
जी, अगर किन्हीं महिलाओं के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है तो उनकी पहुंच आप तक कैसे हो, इसका क्या प्रोसेस है, इसके बारे में भी ज़रूर बताएं।
जी। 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 जी, अगर उनकी पहुंच के लिए हमारे पास हर ज़िले में हमारे पैरालीगल वॉलंटियर रहते हैं जो बिल्कुल जन जन तक जाके अपनी जागरूकता कर रहे हैं, ब्लॉक लेवल में है, गांव लेवल पे हैं।
हाँ
यदि वो चाहें तो फ़ोन के माध्यम से, जैसे आपने अभी साइबर क्राइम का बोला, हमारा भी एक हेल्पलाइन नंबर है, सब लोग दर्शक से आपके माध्यम से दर्शकों से रिक्वेस्ट करूंगी उसको नोट कर लें, पंद्रह एक सौ, एक पाँच एक शून्य शून्य, ये राष्ट्रीय स्तर का हेल्पलाइन नंबर है।
ज़रूर।
आप अपना कॉल कीजिए। उससे आपसे ये भी पूछा जाएगा कि जब आप कॉल करेंगे, अगर आप महिला हैं और किसी महिला अधिवक्ता से ही अपनी बात करना चाह रही हैं, क्योंकि महिलाओं का थोड़ा हर किसी के सामने वो बात नहीं कर पाती, तो यदि वो महिला अधिवक्ता से भी बात करना चाहती हैं, उस पर कॉल करके वो महिला अधिवक्ता से भी बात कर सकती हैं। दूसरा माध्यम, वो अगर आजकल हमारी महिलाएं सबके पास स्मार्टफोन है, यदि वो चाहें तो वो ऑनलाइन अपनी एप्लीकेशन भी हमारे नालसा के पोर्टल पे जाके एप्लीकेशन दे सकती हैं। यदि वो चाहें हमारे अनुमंडल स्तर पे जितने न्यायालय हैं, ज़िला स्तर पे जो न्यायालय हैं, राज्य स्तर पे हम लोगों का ऑफिस है, उच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट जाना चाहें तो सुप्रीम कोर्ट में भी हम लोग हैं। तो जहाँ पे भी कोई न्यायालय है वहाँ पे हमारा एक विधिक सेवा संस्थान है। अलग अलग स्तर पे अगर हम सुप्रीम कोर्ट से लेके अनुमंडल तक बात करें, जहाँ पे भी न्यायालय है वहाँ पे हम लोग विधिक सहायता देने के लिए तत्पर हैं। और उनको किसी भी वकील के पैसे की ज़रूरत नहीं है, वकील को फीस नहीं देना, क्योंकि वो हमारे अधिवक्ता रहेंगे जिनको हमारे द्वारा फीस दिया जाता है। उनको उस महिला को उस वकील का कोई फ़ीस नहीं देना पड़ेगा, न्याय शुल्क नहीं देना पड़ेगा। और यदि कुछ उनके साथ गलत होता है तो उनको मुआवजा देने का भी प्रावधान है।
जी, तो मतलब कि जब तक केस वो लड़ेंगे तब तक ये प्राधिकार विभाग उनके साथ ही खड़ा रहेगा जब तक उन्हें न्याय नहीं मिल पाता है।
जी। जी जी। नहीं मिलता। जी बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है। अभी धृति शर्मा जी, साइबर ठगी को लेकर हमने अभी चर्चा की, आपने बात उठाया, तो अभी ये एक तरह से ट्रेंड सा बन गया है, मतलब कि कोई भी अननोन नंबर से किसी को कॉल करता है, साइबर ठगी के शिकार बहुत ही अधिक संख्या में हो रहा है, चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष हो, दोनों इसका शिकार बन रहे हैं।
जी जी। जी जी। जी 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 जी।
तो साइबर ठगी से कैसे बचा जाए, महिलाएं आत्मनिर्भर बन रही हैं और पुरुष प्रधानता समाज में लगातार महिलाएं जो है कदम से कदम मिलाकर आगे चले, लेकिन इन सब के बीच अगर किसी तरह की कोई आपराधिक घटनाएं होती हैं तो इनसे कैसे बचा जाए, इसके बारे में भी हम जरूर जानेंगे। एक छोटे से अंतराल के लिए रुकेंगे, हम लौटेंगे जल्द, बने रहें आप Bihar Bihan के साथ। छोटे से अंतराल के बाद पुनः आपका स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम Bihar Bihan में। और आज के हमारे मेहमान हैं Dhriti Jasleen Sharma जी, जो संयुक्त सचिव हैं बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की। पुनः आपका स्वागत है कार्यक्रम में। और धृति शर्मा जी, कई तरह की बातें हो रही थी और साइबर क्राइम को लेकर हमने यहाँ जो मसला है वो उठाया था।
जी जी जी।
आ, महिला हो या फिर पुरुष, आज के समय में साइबर फ्रॉड इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि लोग परेशान हैं, अपनी मोटी गाढ़ी कमाई वो खो देते हैं और ऐसे में जो अपराध इस तरीके से जो बढ़े हैं, कम कैसे आए, प्रशासन के सामने भी ये बड़ी चुनौती बन जाती है।
पुरुष जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे में इस तरह के भी मामले आपके सामने ज़रूर आते होंगे, तो ज़रूर बताएं इसके बारे में।
जी। देखिए, साइबर क्राइम में हम एक बात करते थे कि सड़क दुर्घटना, नज़र हटी दुर्घटना घटी, तो यही है जो आपके हाथ में जो एक मोबाइल आया है, ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ा इस पे है। जितना भी साइबर ठगी है, यदि हम उसकी प्रतिशत की बात करें तो उसमें 95 परसेंट, नब्बे परसेंट तक भी मैं बोलूँगी हमारी गलती के कारण साइबर क्राइम हो रहा है। किसी ने आपको बोला कि मैं आपको एक लॉटरी दे रहा हूँ, लिंक पे क्लिक कीजिए, आपके ही फ़ोन से उसने आपके द्वारा ही क्राइम कराया, वो क्राइम आपके द्वारा आप उसके पीड़ित बन रहे हैं, आप ही कर रहे हैं। क्यों आपको फ़ोन पे कोई पाँच लाख की लॉटरी फ्री में देगा? आज की डेट में दो रुपये आपको कोई फ्री में नहीं देगा। तो हम लोग क्यों ऐसे झांसे में आते हैं? हम लोगों को इस चीज़ से समझना चाहिए। हमारे हाथ में जो इंटरनेट है, हम पूरे दुनिया में कहीं पे भी एक मिनट में किसी से बात कर सकते हैं, गूगल पे कुछ भी सर्च कर सकते हैं। तो जो हमारे हाथ में मोबाइल है, इसको हमें बहुत सतर्कता से यूज़ करना है। सिर्फ कॉल करने की चीज़ नहीं है, आज आपका बैंक उसके अंदर है, आपके मोबाइल में। आपने ओटीपी दिया, आपने अपने पूरे मोबाइल का एक्सेस किसी और को दे दीजिए। मान लीजिए आपने घर की चाबी किसी और को खुद अपने हाथ से पकड़ाई, तो ये जो क्राइम है इसमें नब्बे प्रतिशत हमारी ही गलती के कारण हो रहा है। और जैसे आप बोल रहे हो महिला या पुरुष, मैं तो ये बोलूँगी ये क्राइम हर एक के साथ हो रहा है। वो ये नहीं देख रहा मुझे महिला के साथ करना है, पुरुष के साथ करना है। आपके बच्चे आजकल मोबाइल पे गेम खेल रहे हैं, आप प्लीज़ अपने बच्चों को रोकिए। मोबाइल आपका छोटा बच्चा है, उसके पास गूगल है, वो कुछ भी देख सकता है और गेम के माध्यम से उनके दिमाग की ट्यूनिंग की जा रही है। उन बच्चों को सुसाइड करने तक मजबूर किया जा रहा है। तो मोबाइल को सिर्फ जो हमारा जितना यूज़ था उतना करें। हमने उसको इतना, हम उस कहा गया था टेक्नोलॉजी हमें सर्व करने के लिए है, लेकिन उल्टा वो हमारा मास्टर बन गई है।
जी।
तो हमें मोबाइल को बहुत सतर्कता से, जैसे सड़क पे आप हाईवे पे गाड़ी चला रहे हैं तो छोड़ के तो नहीं चलाएंगे, या आप गाड़ी का स्टीयरिंग नहीं छोड़ेंगे। तो ये गलती हम लोग करें, अपने मोबाइल का हम स्टीयरिंग छोड़ रहे हैं। तो आपका मोबाइल है, आपके पास वीडियो कॉल आता है किसी का, मान लीजिए अननोन नंबर है, क्यों उठाएंगे? अगर आप जान नहीं रहे हैं तो मत उठाइए। इतना ही है, उस नंबर पे खुद कॉल कर दीजिए, नंबर नोट कर लीजिए अगर आपको है कि कॉल उठाना, लेकिन वीडियो कॉल किसी अननोन नंबर से मत उठाइए। कोई जानकारी का नंबर नहीं है, वीडियो कॉल मत उठाइए। आजकल तो वॉइस रिकॉर्ड, एक जो मैं बात खुद फील करती हूँ, जो हम अपनी इन्फॉर्मेशन खुद देते हैं। आपने अपने स्टेटस पे अपना फैमिली का फ़ोटो लगाया, फेसबुक पे लगाया, आप कहीं घूमने गए हैं, चोरों को पता चल जाता है कि आप घूमने गए हैं।
बिल्कुल।
हम ही डालते हैं ना कि हम लोग यहाँ घूमने गए हैं, तो हम तो इन्फॉर्मेशन खुद दुनिया को दे रहे हैं। आपका बच्चा, आपने उसका फ़ोटो लगा दिया, मेरा बच्चा स्कूल में है, तो जो हैकर है वो तो उठा लेगा इन्फॉर्मेशन। सारी इन्फॉर्मेशन आपकी इंटरनेट पे है। कभी आप देखिए, आपकी सब इन्फॉर्मेशन हम खुद इंटरनेट पे, जितना भी आप मोबाइल पे ऐप डाउनलोड करते हैं उसको यदि उसकी परमिशन पढ़ लीजिए, उसमें एक कॉलम आता है परमिशन, हम पूरे मोबाइल की अपनी पूरी हिस्ट्री का, अपना पूरे कंटैक्ट लिस्ट का हम पावर खुद दे रहे हैं उसको। तो जब भी आप कोई ऐप डाउनलोड कीजिए उसको सतर्कता से कीजिए। कोई भी लिंक आए, कोई मैसेज आए, कोई वीडियो कॉल आए अननोन नंबर से, अननोन नंबर का लिंक मत उठाइए। आपको कभी भी कोई बैंक आपसे लिंक पे क्लिक करने को नहीं बोलता यदि आपने कोई सर्विस नहीं मांगी तो। कोई भी बैंक आपसे ओटीपी ऐसे गलत नहीं मानता अनलेस आप क्रेडिट कार्ड पे कोई शॉपिंग कर रहे हो, बिना बात के ओटीपी नहीं आता। तो लिंक पे क्लिक करना, ओटीपी देना, फ़ोन पे आपको कोई इंसान बोल रहा है अपना ओटीपी दीजिए, क्यों देंगे आप? आपके अपने घर का चाबी किसी अनजान को नहीं देंगे। तो ये गलती हम फ़ोन के माध्यम से क्यों करते हैं?
जी।
तो यदि हम सतर्क हाईवे पे गाड़ी स्टीयरिंग छोड़ के चलाएंगे तो एक्सीडेंट होगा।
जी।
तो जैसे गाड़ी सतर्क, नज़र हटी सतर्कता हटी और दुर्घटना घटी, वो मोबाइल के साथ आज यही है। और 1930 जैसे आपने बताया, 1930 नंबर, अगर साइबर क्राइम होता है इस पर कॉल कीजिए, रिपोर्ट दर्ज करिए, सतर्क रहिए। 10% ऐसे लोग हैं जिससे वाकई ये घटना बिना उनकी किसी गलती के कारण हुई है, वो इमीडिएट पुलिस को रिपोर्ट करें, इमीडिएट बैंक को रिपोर्ट करें, आपका समाधान होगा। 1930 जैसे आपने अभी बोला कि सरकार भी इस पर बहुत ज़्यादा सतर्क हो गई है।
लेकिन सरकार भी तभी मदद कर पाएगी जब आप लोग जागरूक होंगे।
जी।
आपकी जागरूकता बहुत ज़रूरी है। किसी भी अननोन लिंक पे कॉल मत कीजिए, अननोन लिंक को क्लिक मत कीजिए और कोई भी ऐप डाउनलोड कीजिए वो देख लीजिए वो ऐप आपसे क्या क्या मांग रहा है। आप गूगल प्ले पे जाते हैं कुछ भी, और अपने बच्चों को खासकर वीडियो गेम और इन सबसे बचा के रखें।
जी बिल्कुल, ये बड़ी जानकारी आपने दी है।
जी जी
और जैसा कि कहते हैं कि ज़रूरत से ज़्यादा जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं तो परेशानी का सबब बन जाती है और उसी का नतीजा है साइबर फ्रॉड। और हैरानी की बात यह है कि जो पढ़े लिखे इंसान हैं, जो एजुकेटेड है, उनके साथ भी ये फ्रॉड हो जाता है।
जी, बिल्कुल सबके साथ।
तो इसलिए सतर्कता रखना बहुत ही ज़रूरी है। होता क्या है, जैसा कि धृति शर्मा जी ने भी बताया कि किसी भी अननोन लिंक को क्लिक ना करें, किसी को ओटीपी शेयर ना करें और इसी के साथ साथ कोई अननोन व्यक्ति किसी भी सरकारी दफ्तर से फ़ोन करता और कहता कि आप ऐप डाउनलोड कीजिए, तो उस ऐप को बिल्कुल डाउनलोड ना करें, क्योंकि वो ऐप ही एक ज़रिया होता है जो आपको फ़ोन पर, जो रिमोट सिस्टम पर ले लेता है, जिसके बाद आप जो भी हैंडल करते हैं, जो भी एक्सेस करते हैं, तमाम पासवर्ड उनके पास चला जाता है और इस तरह से आपके अकाउंट्स खाली कर दिए जाते हैं। तो सतर्कता रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये साइबर फ्रॉड को लेकर हमने बातचीत कर ली, जो कहीं ना कहीं बृहद पैमाने पर लोगों के बीच फैला हुआ है और बहुत बड़ी चुनौती कैसे इससे निपटा जाए।
जी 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 जी
तो चूँकि अब हम बात करते हैं, चूँकि आपका जो पेशा है न्यायिक सेवा से आप जुड़ी हुई हैं, महिलाओं की भागीदारी को लेकर हम इसमें बात करेंगे। महिलाओं की भागीदारी वकालत के पेशे से कितनी जुड़ी है और इस पेशे को लेकर महिलाओं में कितना जो जागरूकता है, जो अवेयरनेस है, वो देखने को मिल रहा है, कितना महत्वपूर्ण जो रोल है आप देख पा रही हैं, जरूर बताएं इसके बारे में।
जी जी बिल्कुल। जैसे आपने बताया, आप विधिक से, मतलब अगर हम एडवोकेसी की बात करें, एलएलबी की करें, तो आज महिलाओं की भागीदारी बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं। जो हमारे अभी न्यायिक पदाधिकारी जो नए लोग लॉ करके हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो एग्ज़ाम पास करके जुडिशरी में आ रहे हैं, उसमें यदि हम बिहार के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो पिछले तीन चार साल से करीब करीब 40 से 50 परसेंट तक की भागीदारी है। अगर साढ़े तीन सौ बच्चे आए हैं उनमें से करीब करीब डेढ़ सौ जो हैं वो महिलाएं आ रही हैं। तो वो हम भागीदारी बहुत देख रहे हैं। हमारी नई पदाधिकारी, न्यायिक पदाधिकारी जो हैं वो महिलाएं आ रही हैं। तो इसका मतलब कि हमारी एक जागरूकता महिला सशक्तिकरण की जिसकी हम बात कर रहे हैं, हर किसी भी प्रोफेशन में अगर आप देखिए महिलाएं बिल्कुल सामने जुड़ के आ रही हैं। अगर हम छोटे, अगर हम उन बात करें कि ग्राउंड लेवल पे, विलेज लेवल पे हमारी जीविका दीदी एक एग्जाम्पल बन रही है पूरे बिहार का। तो ये सब चीज़ें जितना भी हम लोग बात करें तो महिलाओं को जितना उनमें हुनर है, जितना उनका काम करने की क्षमता है। और मैं इसमें एक चीज़ का बोलूँगी कि पुरुष प्रधान, इसमें भी महिलाएं यदि वो किसी दफ्तर में भी काम करके आ रही हैं, घर पहुंच के यही माना जाएगा, अगर दोनों काम करके आ रहे हैं तो यही माना जाएगा कि महिला ही किचन में जाके खाना बनाए। और महिला में ये क्षमता है, महिला घर भी संभालती है, महिला परिवार भी संभालती है, महिला ऑफिस भी संभालती है, महिला बच्चों को भी संभालती है। तो हाई कोर्ट का आपको सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट अभी जो मोटर एक्सीडेंट क्लेम केस होते हैं, अगर दुर्घटना हो गई और माना जाता है कि कोई कामकाजी महिला है तो उसकी क्या इनकम निकालेंगे, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि वो ज़्यादा काम करती है, तो उसको आप ये मत मानिए कि उसकी कोई इनकम नहीं है।
जी।
यदि आप घर में बाकी उन कामों के लिए किसी किसी की मदद लीजिएगा तो ज़्यादा आपको रहेगा। तो सुप्रीम कोर्ट भी इसको मानता है कि इवन घरेलू महिला की भी उसको भी माना जाएगा कि वो कामकाजी महिला में ही आती है। बाकी अगर हम प्रोफेशन की बात करें, जिस तरह मैंने आपको बताया कि हमारे न्यायिक अधिकारी और हमारी कानूनी प्रक्रिया में भी अगर आप कई केसों में ये बोला जाता है कि इसमें जो है प्रेफरेबली यदि आपके पास महिला न्यायिक अधिकारी है तो ये केस न्याय महिला अधिकारी को ही दिया जाए, तो हम लोग उस चीज़ को एक्नॉलेज भी करते हैं।
जी। धृति शर्मा जी, आपके साथ कई महिला एडवोकेट भी जुड़ी हुई है, उनके बारे में ज़रूर बताएँ कि ये कौन-कौन है और इनकी क्या जो महत्वपूर्ण जो भूमिका है वो देखने को मिलती है।
जी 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 जी। हमारे हर ज़िला में हमारे साथ जो हम पैनल एडवोकेट्स की बात करते हैं, अधिवक्ता जो विधिक सहायता के साथ जुड़े हैं और जो पब्लिक के लिए काम करते हैं, उनको जो सैलरी है या उनकी जो मानदेय है वो हम लोग देते हैं। केस के निपटारे पे उनको किसी पार्टी से केस नहीं लेना, और हम लोग जितनी भी हैं महिलाएं आगे बढ़ चढ़ कर हमारी मदद करती हैं। उनके जितने भी हमारी अधिवक्ता हैं वो महिला के जो दर्द को है ज़्यादा बेहतर समझती हैं, उनके केस के लिए वो ज़्यादा अच्छे खड़े रहती हैं हमारे साथ।
जी बिल्कुल। तो एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर दर्शकों रुकेंगे और अंतराल के बाद पुनः हम ये जानेंगे और बताएंगे भी कि पुरुष प्रधानता समाज में महिलाओं की जो स्थिति है वो कितनी बदली है, मानसिकता कितनी तेज़ी से बदली है और बदल रही है। एक छोटे से अंतराल के लिए रुकेंगे, लौटेंगे जल्द, आप बने रहें Bihar Bihan के साथ। कार्यक्रम Bihar Bihan में Dhriti Jasleen Sharma जी हमारे साथ मौजूद हैं, संयुक्त सचिव हैं बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के। पुनः आपका स्वागत है कार्यक्रम में। कई तरह की बातों पर हम चर्चा कर रहे हैं, साइबर फ्रॉड को लेकर हम भी हमने चर्चा की। जो महिलाएं आगे बढ़ रही हैं, निरंतर आगे बढ़ रही हैं, और वैसे भी हमारी मानसिकता है पुरुष प्रधानता हमारा समाज माना जाता है, देश माना जाता है, लेकिन ऐसे समाज में भी अब हमारी महिलाएं आगे बढ़ रही हैं, निरंतर काम कर रही है, कदम से कदम मिलाकर पुरुषों के साथ आगे बढ़ रही हैं।
जी। समाज माना जाता है। जी जी
तो आप क्या मानती हैं, जो मानसिकता है महिलाओं को लेकर, धारणाएं कितनी बदली हैं और बदल रही हैं, इसके बारे में जरूर बताएं। मानसिकता कितनी बदली है पहले की अपेक्षा?
जी बिल्कुल, मानसिकता तो देखिए अगर आगे बढ़ रही हैं, वो अपने उनके सपनों को पूरा करना किया जा रहा है तो मानसिकता तो सुधरी है। यदि हम अपने ही पिताजी की बात बोलें तो हमारे पिताजी की मानसिकता रही होगी जो उन्होंने हमको पढ़ा के इस पोजीशन तक पहुंचाया। हम अगर जो महिला हैं उनके घर में वो मानसिकता बदली है, और हम लोग उस चीज़ को प्रूव भी करके दिखा रहे हैं कि यदि आपने हम पे विश्वास किया तो आज हम आपके विश्वास पे पूरा हो रहे हैं। तो यदि हम इस चीज़ को ना ध्यान करके कि हम महिला को बढ़ा रहे हैं या हम अपने बच्चे को इतना सक्षम बना रहे हैं कि वो अपना जीवन ज्ञापन कर सके, अपने लिए कैरियर बना सके, अपने कैरियर में एक उच्च पद पर जा सके, तो ये मुझे लगता है ये हर माँ बाप का इच्छा है। तो क्यों उसके लिए हम इस चीज़ को करें कि सिर्फ लड़के को पढ़ाएंगे, लड़की को नहीं पढ़ाएंगे? हो सकता है आपकी लड़की आपके बेटे से अच्छा कर जाए, हम तो कहेंगे दोनों को बढ़ाइए। जब यदि दोनों को सशक्त बनाएंगे तभी एक अगर पढ़ा लिखा इंसान होगा वो अपनी बहन की, अपनी माँ की, अपनी बेटी की या अपनी बीवी की उतनी रिस्पेक्ट करेगा यदि यदि वो समझेगा उस चीज़ को। तो मेरे हिसाब से हमारे पूरे समाज में इस चीज़ को थोड़ा बढ़ावा मिल रहा है हमारी महिलाओं को, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा असुरक्षा का एक वो है। अभी भी हम अपनी बेटी को रात को एक बजे अकेले नहीं भेज सकते, अभी भी हम डरते हैं। तो कुछ चीज़ें हैं जिनमें हमें लगता है मानसिकता बदलने की ज़रूरत है। अब हमारे लोगों को समझना पड़ेगा, अगर हमारा कानून सख्त है तो हमारे कानून का पालन भी किया जाए। सख्त इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि पालन नहीं हो रहा था। तो यदि हम यही बोलेंगे, इसके लिए सब सब समाज का पूरा ही योगदान चाहिए, हर एक की एक आयु योगदान चाहिए कि हम महिला को सपोर्ट करें। अगर वो अपना सपना देखना चाह रही है, उस सपने को पढ़ाया जाए। अपनी बच्चियों का बाल विवाह मत कीजिए, अपनी बच्चियों को पढ़ने दीजिए, मौका दीजिए। आप आज हम उस उस देश में है जहाँ हमारी जो प्रेसिडेंट हैं वो भी महिला हैं, तो हमारे लिए इससे ज़्यादा एक खुशी की बात क्या होगी।
बिल्कुल। जी बिल्कुल, और इसे मिसाल के तौर पर देखा जाना चाहिए हर एक वर्ग के लिए, हर एक लोगों के लिए, हर एक घर तक।
जी, मिसाल के तौर पे। जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
धृति शर्मा जी, एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि आप न्यायिक सेवा से जुड़ी हुई हैं, कई तरह के केसेस आप देखती हैं, उन चीज़ों को सॉल्व भी करती हैं और सॉल्व कैसे हो इसके लिए कई तरह की जो चीज़ें हैं मन में उधेड़बुन भी चलती है, कई तरह की बातें चलती होंगी।
जी।
तो जो पक्षकार होते हैं, जो आपके सामने जो लोग अदालत में आते हैं मामले के निष्पादन को लेकर, क्या ऑब्जर्व आप कर पाती हैं जब वो शिकायतें करते हैं, जब आप न्याय दे पाती हैं उन्हें दोनों पक्षों के रजामंदी के हिसाब से?
जी जी जी।
क्योंकि कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि कई छोटी-मोटी बातों को लेकर भी जो लोग हैं, अगर समझदारी रहती है तो ठीक, नहीं तो समझदारी रहने के साथ ही अगर रहती तो वो अदालत तक मामले नहीं पहुंचते।
जी बिल्कुल। नहीं पहुंचते, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे मामले जो आप आते हैं तो क्या ऑब्जर्व कर पाती हैं, न्यायिक फैसला देने के साथ ही किस तरह के जो मैसेज है, जो जागरूकता है, वो उनके अंदर देखने को मिलता है ताकि दोबारा उन्हें वहाँ अदालत के चक्कर न लगाने पड़े?
जी। जी जी। देखिए, सबसे बड़ी बात आपने बहुत अच्छी एक बात बोली कि छोटी सा मनमुटाव होता है जो एक के, एक केस कोर्ट में केस का रूप बन जाता है। अगर यदि हम उन जब उन दोनों को बिठाते हैं, मध्यस्थता एक पहला तरीका माना जाता है, दो पार्टी को बिठाते हैं, उनसे पूछा जाता है, तो इतनी बड़ी बात नहीं होती जिस पे वो केस बन जाता है। तो लोक अदालत उसका एक माध्यम बनाया गया है, हम जिसको अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन या वैकल्पिक समाधान, कि जो कोर्ट में केस चल रहे हैं उनमें आपका गवाही होगा, उसमें सब कुछ होगा, आपका टाइम लगेगा, उसका एक वैकल्पिक समाधान और फास्ट समाधान, जल्दी समाधान क्या हो सकता है? लोक अदालत में अपना केस आप रेफर करा दीजिए। यदि दोनों पार्टी सुलह कर लेती हैं, यदि विधि पूर्वक लॉ में वो दिया हुआ है कि वो सुलह हो सकता है, कंपाउंडेबल है, उसमें वो दोनों पार्टीज़ अपना एप्लीकेशन देती हैं, अपना कॉम्प्रोमाइज़ देती हैं, तो यदि कोर्ट में लंबित मामला है तो कोर्ट उसको हमारे को रेफ़र करता है। यदि अभी वो पूर्ववाद है, मान लीजिए अभी कोर्ट में गया ही नहीं केस, वो दोनों पार्टीज़ पहले ही उनको लगता है कि हम समझौता कर ले, कोई लेन देन का केस है या बैंक का केस है, उन केस में यदि वो बैंक चाहे कि पहले ही हम निपटा लें तो अभी वो कोर्ट में नहीं गया, तो पूर्ववाद को भी हम लेते हैं और दोनों पार्टीज़ अपनी सुलहनामा के साथ उसको अगर दा, दायर करती हैं तो उसमें हम उसका निष्पादन करते हैं। वो फैसला न्यायिक फैसला रहता है, अवार्ड उसकी जो वैलिडिटी है वो एक कोर्ट की डिक्री की वैलिडिटी है जो अवार्ड होता है, और उसका एग्जीक्यूशन भी होता है, लेकिन उसका अपील नहीं होता। और सबसे बड़ी बात लोक अदालत का जो बेनिफिट मैं आपको बताऊंगी कि यदि आपने कोर्ट का लंबित मामला है जिसमें आपने न्याय शुल्क दिया है, यदि लोक अदालत में उसको आप सुलझाते हैं तो आपका न्याय शुल्क जो कोर्ट फीस था वो भी वापस मिल जाता है। तो वकील का खर्चा तो बचा बचा, प्लस जो आपने खर्चा किया था वो भी आपको वापस दिया जाता है। लेकिन यदि वो विधि पूर्वक उसका कॉम्प्रोमाइज़ अलाउड है कानून में, वही केस हम लोक अदालत में लेंगे।
जी धृति शर्मा जी, एक बड़ा मुद्दा यहाँ पर यह भी बन जाता है कि अगर हम बात की जाए तो मानवीय समाज में पुरुष प्रधानता की जो कहानी है वो सदियों पुरानी है, सदियों से चलती आ रही है, ऐसा जो सोच है। ज़माना अब मॉडर्न हो रहा है, मॉडर्न हो भी गया है और और भी आगे तरक्की कर रहा है, लेकिन इन सब के बीच जो परिस्थितियां हैं कुछ महिलाओं के साथ, एक बड़ा वर्ग, एक बहुत बड़ा समूह है इनके साथ, जो कहीं ना कहीं परिस्थितियां शायद उनके साथ बदली नहीं है या फिर बदल नहीं पा रही हैं, इसका कई सारे कारण भी हो सकते हैं।
जी।
आंकड़े कई सारे जो घटनाएं सामने आती, चाहे वो घरेलू हिंसा हो या फिर बाहरी आपराधिक घटनाएं हो, कई तरह की खबरें सामने आती हैं।
जी जी।
आंकड़े भी, हालांकि आंकड़ों पर नहीं जाएंगे, कोई आंकड़े घटते भी हैं, बढ़ते रहते हैं, लेकिन सवाल यहाँ पर ये उठता है, मुख्य मुद्दा ये उठता है कि जो घटनाएं उनके साथ रुकती नहीं हैं, तो बड़ा सवाल यहाँ पर यह भी पैदा हो जाता है कि आखिर क्या कारण हो, क्या रास्ता हो इसका, क्या उपाय हो, क्या ढंग हो, क्या रास्ता हो कि जो हालात हो बिल्कुल समान हो सके, पुरुष प्रधानता खत्म हो सके हमारे समाज में।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, पुरुष प्रधानता की यदि हम बात करें तो पुरुष जो उनके साथ जो उत्पीड़न हो रहा है वो पुरुष की कोई खासियत नहीं है, प्रधानता का प्रतीक ना माने। हम तो यही बोलेंगे यदि किसी पुरुष को लगता है कि अगर बीवी को मार के मैं दिखाऊंगा कि मैं प्रधान हूँ इस घर का, तो वो उसकी गलती है। या जैसे आपने शुरुआत में बात बोली कि महिला की पूजा करना माँ की पूजा, हम धरती माता बोलते हैं।
बिल्कुल।
हम हमारे पूरे जितने हमारे वेद हैं या जो भी हमारे हैं, उन सब ने हमें माँ को एक बहुत बड़ा दर्जा दिया हुआ है। और यदि आप एक महिला की अगर आप सेवा, आप माता को पूजते हैं, हम नवरात्रि रखते हैं साल में दो बार, हम माता रानी की पूजा करते हैं, लेकिन घर में यदि हम हमारे साथ अपनी बेटी को या अपनी बीवी को अगर पिटाई करते हैं तो उस नवरात्रि का क्या फ़ायदा।
बिल्कुल।
हमारे सारे किसी भी आप किसी भी उसमें चले जाइए, किसी भी बिलीफ में चले जाइए, उन सब में महिलाओं की एक रिस्पेक्ट कहा गया है, रिस्पेक्ट कीजिए। तो यदि आप जितने भी कानून हमारे बने वो कानून क्यों बनाने पड़े? यदि एक मेरा समाज सब अच्छा है, मैं कानून उसी चीज़ के बनाऊँगी जिसकी मुझे कमी दिखेगी। तो यदि हमारे समाज में हमें स्पेशल कानून महिलाओं के लिए बनाने पड़े तो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि हम उन महिलाओं को सुरक्षा देने में चूक कर रहे हैं, उनको एक स्पेशल दर्जा देने के लिए हमको एक कानून बनाना पड़ रहा है। तो क्यों ना हम लोग एक संकल्प लें कि हम अपने घर में अपनी महिला, आप एक मौका तो दीजिए, आप उनको दबा के और जो उत्पीड़न करते हैं उसका क्या आपको क्या, उसके साथ आप सोचिए, सिर्फ उसकी शारीरिक दुख नहीं होता, उसकी मानसिक और उसकी पूरी उसकी अंदर की आत्मा पे दुख होता है। यदि आप उसको एक पीड़ित इंसान से फिर आप आगे एक अच्छा समाज कैसे, कल को वही एक महिला आगे आगे की उत्पत्ति उसी के थ्रू होनी है। अगर आप उस महिला को अभी दुखी देंगे तो आगे की जो हमारी नई पीढ़ी आएगी वो कैसे एक स्वस्थ पीढ़ी हो सकती है। तो प्रधानता का मतलब प्रधान, घर का प्रधान मतलब हर चीज़ का रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो प्रधानता में रिस्पेक्ट होना मेरे को लगता है प्रधानता का एक कंपोनेंट होना चाहिए।
जी बिल्कुल।
यदि हम पुरुष प्रधान बोल रहे हैं तो उस प्रधान को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी पता होनी चाहिए कि मुझे महिला को एक रिस्पेक्ट देना, एक बराबर दर्जा देना। अभी आपने शुरू में कुछ जिस तरह हमारे संस्कार की बात की कि हमें किसकी पूजा करनी चाहिए, उसी में ये एक दर्जा दिया हुआ है, बराबर बिठा के उसको हर चीज़, हर पूजा में उसको बराबर बिठाया जाता है।
जी। बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो इसीलिए बढ़ाया जाता है कि हमारे जो जितने हमारे देवी देवता जो भी हैं वो सब बराबर में हैं, कहीं पे भी ये नहीं है कि देवी हमारे नीचे है।
बिल्कुल। बिल्कुल, और लगता है कि शायद अब वक्त आ गया है कि इक्वालिटी बिल्कुल इन दोनों में हो, समानता होनी चाहिए।
जी, वक्त आ गया, इक्वालिटी बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल बिल्कुल, समानता।
और ख़ासतौर पर यह भी बात है कि जो महिलाएँ अपने सम्मान को, अपने मौलिक अधिकार को नहीं जान रही हैं, मानसिक रूप से सशक्त नहीं बन पा रही हैं, तो आखिर वो तरीका क्या है, कैसे वो जागरूक बने, इन तमाम मुद्दों पर जो बातचीत है वो चल रही है और आगे भी हम ये जानने की कोशिश करेंगे। छोटे से अंतराल के लिए रुकेंगे, आप बने रहे हमारे साथ, लौटेंगे चल। छोटे से अंतराल के बाद पुनः आपका स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम Bihar Bihan में। और जैसा कि आज हमारे साथ मौजूद हैं Dhriti Jasleen Sharma ji, जो संयुक्त सचिव हैं बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की, पुनः आपका स्वागत है कार्यक्रम में। और लोक अदालत को लेकर जो महत्वपूर्ण जानकारी है जरूर अपने दर्शकों के साथ हम साझा करना चाहेंगे। 9 मार्च को लोक अदालत लगने जा रहा है, इसके साथ ही साथ कई बारी उपलब्धियां भी आ, केसेस को लेकर जुड़ी हुई है, जरूर चाहेंगे उसके बारे में भी बताएं और जो लोक अदालत लग रहा है उसके बारे में जो विशेष जानकारी है जरूर बताएं हमारे दर्शकों को।
जी। आ, जैसे हमने भी बात की कि हमारा विधिक सेवा प्राधिकार का कुछ कुछ दायित्व है, हमारे फंक्शंस हैं, ड्यूटीज़ हैं, उसमें एक लोक अदालत है जिसका अभी वैकल्पिक मोड है कि आप अपना न्याय बिल्कुल इमीडिएट न्याय आप अपना कर सकते हैं। कोर्ट में लंबित केस है, आपका कॉम्प्रोमाइज़ है, आप कोर्ट में एक आवेदन देके उस केस को हमारे को रेफ़र करवा दीजिए। हर साल साल में चार बारी लोक अदालत लगती है। पहली लोक अदालत 9 मार्च को है, फिर 11 मई को है, फिर सितंबर में है, फिर दिसंबर में है। वो डेटें आती जाती हैं, डिस्ट्रिक्ट में पता कर सकते हैं। यदि पूर्ववाद भी है और यदि मैं एक उपलब्धि, जैसे आपने वर्ड बोला, मैं पिछले साल की उपलब्धि बताऊं तो हम लोग साढ़े तीन लाख से ज़्यादा वादों का निपटारा इसमें लोक अदालत में निष्पादन करवा चुके हैं। और यदि हम केस की बात करें तो हर केस में दो फैमिलीज़ जुड़ी हैं, दो पक्ष जुड़े होंगे तभी केस बनेगा, तो दो फैमिलीज़ जुड़ती हैं। तो जब जिसके घर में केस होता है वो फैमिली पूरी परेशान रहती है। अगर हम साढ़े तीन लाख केसेस की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब सात लाख परिवार ऐसे हैं जिनमें हम सुलह करवा पाएँ। तो ये बहुत खुशी की बात, मुझे एक बहुत गर्व लगता है कि मेरे प्राधिकार की तरफ से इतना काम किया गया कि हम सात लाख परिवारों को एक पूरा खुशी का माहौल दे पाए। उनके घर में से हम लिटिगेशन केस वाद का ख़त्म, उनका मन मुटाव ख़त्म करके उसके सुलहनामे, और ये साढ़े तीन लाख जो केस हैं सुलहनामे के हैं, तो इसका मतलब हम सात लाख परिवारों में एक सुलह का माहौल लेके आए, खुशी का माहौल लेके आए। और उनको हमने न्यायिक प्रक्रिया केस की जो उनको हो सकता है उनकी कई बार हम देखते हैं कई पीढ़ी, मतलब पिताजी ने केस किया, बेटा भी भुगत रहा है, तो पीढ़ी दर पीढ़ी जो उनके घर में मन मुटाव है उसको ख़त्म किया।
जी।
और जिस तरह हमने बताया कि क्योंकि सुलह की बेसिस पे है तो इसका कोई अपील भी नहीं होता, इसका कोई आगे परेशानी होने की कोई संभावना ही नहीं है। और अवार्ड जैसे सिविल कोर्ट की डिक्री होती है वैसे इस अवार्ड को वो एग्जीक्यूट करा सकते हैं, कोर्ट फीस वापस मिलेगा और उसमें उस दिन वो चाहें तो कोई वकील की भी उनको ज़रूरत नहीं है। यदि हमारे अधिवक्ता रहें चाहते हैं तो मिलेंगे, यदि हम, लेकिन हम दोनों पार्टीज़ वहाँ पे खुद रहती हैं, मौजूद रहती हैं, उनका रहना ज़रूरी है।
जी।
उस चक्कर में मतलब उस बात पे उनको वकील की भी ज़रूरत नहीं। तो हर तरह से उनका मतलब खुशी की ही बात है, किसी भी तरह से उनके ऊपर कोई दबाव नहीं है और अपना समझौता करके वो अपना घर जाएं और केस निपटाएं। अगर उनका पूर्ववाद है उसको भी समझौता करें ताकि उनको आगे कोई केस डालने की ज़रूरत ही ना पड़े।
जी बिल्कुल, ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि आपके नाम पे है, मतलब बधाई देना चाहेंगे इसके लिए आपको।
जी। जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
और वाकई में लोगों के बीच केस ख़त्म हो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी जो परेशानी है वो छूट गई, आपको जागरूकता रहना जो ज़रूरी है, क्योंकि भविष्य में इस तरह की जो प्रॉब्लम अगर आप फेस करें तो आप खुद अपने इस तरह से मामले का निष्पादन कर सके ताकि औरों को भी इससे परेशानी ना हो।
जी जी बिल्कुल। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
एक बहुत बड़ा सवाल यहाँ पर यह भी उठ जाता है जो हमारे सामाजिक मुद्दे देखने को मिल रहे हैं कि घरेलू अत्याचारों में जो देखा गया है, जो रिपोर्ट सामने, जो तथ्य सामने आई, उसमें महत्वपूर्ण तथ्य ये भी देखा जाता है कि ससुराल में जिन महिलाओं के साथ, जिन बहुओं के साथ अत्याचार होता है, जो अपनी शिकायतें नहीं किसी को बता पाती हैं, घर से निकल नहीं पाती हैं क्योंकि उन्हें लोक लाज का डर रहता है।
जी जी जी। डर रहता है।
उनके अगर माता-पिता की बात की जाए तो शायद उनके भी जो रवैया देखा जाता है उदासीन रवैया होता है, क्योंकि उनकी भी ये थिंकिंग होती है, मानसिकता होती है कि वो मायके में कब तक रहेगी, और परिणाम होता क्या है कि आगे चलकर उनकी बेटी के साथ या तो कुछ हो जाता है या फिर वो खुद उनकी बेटी आत्मघाती कदम उठा लेती है।
उदास बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
तो वो जो महिलाएं होती हैं विपरीत परिस्थितियों में घिरी होती हैं, अपने आप को ऐसे सिचुएशन में कैसे सशक्त बनाएं, मानसिक स्थिति कैसे अपने आप को मजबूत करें ताकि कोई वारदात या फिर खुद वो प्रताड़ित ना हो।
बिल्कुल। देखिए सबसे पहली इसमें रहेगी उनको इस बार कानूनी जानकारी रहनी चाहिए कि सरकार जो है, देश जो है, उनके लिए ऐसे ऐसे संविधान की बात कर रहे थे कि उनके लिए स्पेशल कानून बनाने का प्रावधान है, तो इतने कानून उनके लिए बने हैं उनकी सुरक्षा के लिए। यदि इतना आपके लिए जो सरकार है आपके लिए इतना कर रही है तो आप डर के उसमें चुप मत रहिए। यदि आपको कोई भी प्रताड़ना है, सरकारी नंबर है, हेल्पलाइन नंबर है, महिला हेल्पलाइन नंबर है, यदि वो नहीं आप डायल करना चाहते तो पंद्रह एक सौ जैसे हमने नंबर बताया एक पाँच एक शून्य शून्य, उसको नोट कर लीजिए। वो टोल फ्री नंबर, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा, उस पर कॉल कीजिए। यदि आप अपने किसी पैरालीगल वॉलंटियर को जानती हैं, सीएससी सेंटर को जानती हैं, आप थोड़ी सी हिम्मत कीजिए, आप एक बारी हमारे विधिक सेवा प्राधिकार के दफ्तर में आइए, ज़िला स्तर पे है, अनुमंडल स्तर पे है, राज्य स्तर पे, कहीं पे भी आइए। यदि आपको कोई आवेदन देना है, यदि आपको आवेदन भी नहीं लिखना आ रहा तो हमारे जो पैनल अधिवक्ता हैं वो निःशुल्क आपका आवेदन भी लिख के कोर्ट में दर्ज करेंगे। यदि आपके साथ किसी तरह की प्रताड़ना है, जिस तरह हम दहेज प्रताड़ना की बात करें या और केस हैं, उन केसेस में यदि केस जब चलता है तो उनको मुआवजा भी हम लोग देते हैं पीड़ित को।
जी।
तो हर तरह से हर हर मोड़ पे, हर स्टेप पे जो महिलाओं के अधिकारों के लिए हम लोगों को सिर्फ हाँ, हर हर विभाग तत्पर है, हर विभाग तत्पर है, जागरूक तो होना चाहिए।
जी। विभाग पूरी तरीके से तत्पर है, खड़ी है और सरकार लगातार काम भी कर रही है, बशर्ते जागरूकता होना बहुत ही जरूरी इसके लिए।
तो आप, आपका ये बहुत, मैं बोलूँगी दूरदर्शन एक ऐसा माध्यम है जिसके तक हम आपके घर तक पहुंच के आपको जागरूक कर रहे हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल, और उद्देश्य हमारा यही है कि जो जन जागरूकता है वो बढ़े और आपके जो अधिकारों का हनन हो रहा है, मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, उसके बारे में अधिक से अधिक जानें। धृति शर्मा जी, आप कार्यक्रम में आए, कई सारी जानकारियाँ जागरूकता को लेकर आपने दी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
बहुत शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
तो दर्शकों, आज का हमारा खास कार्यक्रम Bihar Bihan का अंक आपको कैसा लगा, खत के माध्यम से अपनी प्रतिक्रिया जरूर बताइएगा। और खत लिखने के लिए उठाए कागज और कलम, लिखे हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम Bihar Bihan, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at rate Gmail dot com.